आज Aditi ki Pathshala पर class 9th में आज आपको poverty एस्टिमेशन के बारे में बताया गया जाएगा कि ग्लोबल poverty scenario क्या है और poverty एस्टिमेशन क्या है। इससे पहले मैं आपको एक स्टोरी सुनाऊँगा शिवरमन की, जिससे आपको यह अनुमान लग जाएगा कि poverty का major डायमेंशन क्या होता है। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए, वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करिए, अच्छा ना लगे तो डिसलाइक करिएगा। चलिए शुरू करते हैं। Shivaraman live in a small village near Karur town in Tamil Nadu. Karur town में तमिलनाडु में शिवरमन एक छोटे से गांव में रहता है। Karur is the famous for its handloom and powerloom fabrics. Karur जो है वो अपने हैंडलूम और पावरलूम फैब्रिक्स के लिए बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। यहाँ पर हंड्रेड फैमिलीज रहती है। जो शिवरमन है वो कोबलर फैमिली या कोबलर कास्ट से बिलोंग करता है और एक एग्रीकल्चर लेबर है जो 160 पर डे अर्न करता है। ठीक है, ये फाइव और सिक्स मंथ केवल उसे वर्क मिलता है, दूसरे समय वो ऑड जॉब यानी दूसरे काम को करता है। उसकी जो वाइफ शशिकला है वह भी काम करती है, लेकिन उसे काम बहुत रेयर मिलता है। उसके लिए उसे hundred rupees per day paid किया जाता है। शिवरमन की फैमिली में आठ सदस्य हैं। शिवरमन की माँ जो बीमार रहती है, उसका 25 ईयर ओल्ड जो अनमैरिड सिस्टर है, चार बच्चे हैं जो एक से लेके 16 साल के हैं। उसका यंगेस्ट जो सन है वह लगभग एक ईयर का है। उसकी बच्चियां स्कूल नहीं जाती हैं। उसके पास किताबें खरीदने के लिए पैसे नहीं हैं। वह अपने बहन की शादी नहीं कर पा रहा है। क्यों? क्योंकि उसके पास पैसे नहीं हैं। उसकी माँ जीवन से निराश हो चुकी है। His mother get lost interest in life and just waiting died same day. उसकी माँ का जीवन से रुचि समाप्त हो गई है और वह इंतज़ार कर रही हैं अपनी मृत्यु का। उसकी सिस्टर जो है और उसकी डॉटर घर के कामों की देख रेख करती हैं या घर के काम करती हैं, और शिवरमन जो है वो अपने बेटे को स्कूल जाने भेजने की योजना बना रहा है। उसकी जो अनमैरिड सिस्टर है वह अब उसके पत्नी के साथ रहती है। Sasikala find her burden. Sasikala उसे एक भार मानती है। शिवरमन उसके लिए suitable groom lack of money यानी पैसे के अभाव में उसके लिए उचित वर नहीं ढूंढ पा रहा है। उसकी फैमिली दो स्क्वायर मील यानी दो जून का भोजन काफ़ी कठिनाई से करती है। शिवरमन मैनेज कर रहा है अपने बेटे के लिए मिल्क की यानी दूध को परचेज करने की एक योजना बना रहा है। तो आपने इस स्टोरी से क्या समझा कि जो poverty है उसके कारण poor health, poor family status, poor social status का जन्म होता है, जो कई समस्याओं में। Which social and economic group does they belong to, तो यह किस सामाजिक ग्रुप से बिलोंग करता है? तो बैकवर्ड ग्रुप से बिलोंग करता है। Who are the earning member in the family, तो अर्निंग मेंबर शिवरमन है और उसकी वाइफ हैं। What is the condition of old people in the family, तो वेरी बैड कंडीशन, बहुत ही बुरी स्थिति होती है। Are all children boys and girls attend the school, तो नहीं। तो सभी बच्चे क्या करते हैं? सभी बच्चे जो सभी बॉयज़ और गर्ल हैं वो स्कूल को अटेंड नहीं कर रहे हैं। इंटर स्टेट डिस्पार्टीज को समझने के लिए आपको ये फिगर समझना होगा कि poverty रेशियो सबसे ज़्यादा बिहार में है। कहाँ पे है? सबसे ज़्यादा बिहार में है poverty रेशियो। आप देखिए बिहार में सबसे अधिक है, लगभग 33.7%। उसके बाद उड़ीसा में है, उसके बाद असम में है, मध्य प्रदेश में है, उत्तर प्रदेश में है, कर्नाटक में है, वेस्ट बंगाल में है, महाराष्ट्र में है, गुजरात में है। और पूरे India की अगर हम बात करें तो पूरे India में इतना है। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है कि बिहार में अशिक्षा है, रोजगार के अवसर कम हैं। वही हालत उड़ीसा में है, वही हालत असम में है। असम में जो उसके लिथोस्फीयर हैं उसकी कंडीशन के कारण वहाँ की स्थितियाँ ऐसी बनी हुई हैं। स्थितियाँ ऐसी क्यों बनी हुई हैं? इसलिए बनी हुई हैं क्योंकि वहाँ पर डेवलपमेंट या इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। मध्य प्रदेश में भी गरीबी अधिक है क्योंकि वहाँ पर बैकवर्ड क्लासेस बहुत ज़्यादा हैं। कर्नाटक की भी स्थिति वही है। वेस्ट बंगाल में पॉपुलेशन, वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र और गुजरात में अधिक पॉपुलेशन के कारण ऐसा है। जबकि जैसे जैसे आप आते हैं हरियाणा, दिल्ली, आंध्र प्रदेश, पंजाब में, यहाँ पर गरीबी का स्तर कम क्यों है? केरला में कम है, क्यों है? क्योंकि यहाँ शिक्षा है, लोगों को रोजगार मिलता है, शिक्षा का स्तर अधिक है। इन राज्यों में जो शिक्षा का स्तर है वो बहुत कम है।
आप एजुकेशन लेवल अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो एजुकेशन लेवल भी अधिक नहीं है, जिसके कारण लोगों के पास कार्य करने की क्षमता नहीं है। शिक्षा के अभाव के कारण लोग टेक्निकल चीज़ें नहीं जान पाते हैं, जिसके कारण वो नए रोजगार नहीं कर पाते, नए नए कार्यों को नहीं कर पाते, जिसके कारण वो पीड़ित रहते हैं या इस poverty साइकिल में फंस जाते हैं। तो ग्लोबल सिनेरियो अगर हम इसकी बात करें, तो अगर पूरे देश वर्ल्ड की बात करें तो जो 1.90 डॉलर पर डे अर्न उससे कम कमाता है वह क्या है, गरीब है, यह वर्ल्ड बैंक ने कहा है। तो जो गरीबी है नाइनटी, 1990 से 2015 तक इसमें 10% की कमी आई है ग्लोबल poverty scenario के आधार पर। अगर अलग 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 देशों की हम बात करें तो China, South East Asian country जो हैं उसमें रैपिड Economic ग्रोथ, बहुत तेज़ी से आर्थिक विकास हुआ है, जिसके कारण जिसके कारण वो बहुत तेज़ी से डेवलप हुए हैं, बहुत तेज़ी से डेवलप हुए हैं और बहुत तेज़ी से डेवलप होने के साथ साथ धीरे धीरे उनकी गरीबी भी कम हुई है। चाइना में 88.3% जो 1981 में थी गरीबी, वह घट कर 2008 में 14.7% और 2015 में 0.7% हो गई। जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्री हैं जिनमें India, पाकिस्तान, श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश, भूटान आदि आते हैं, यहाँ भी गरीबी 34% से घटकर 2013 में 16% तक हो गई। तो कुल मिलाकर यह कहा जा सकता है ग्लोबल poverty scenario में कि गरीबी, जिसमें गरीबी में जो कमी आई है 2011 तक, वह यह है। ये जो चार्ट है आप इसको देख लीजिएगा, इस चार्ट में पूरी बात बताई गई है। तो धीरे-धीरे वर्ल्ड बैंक के प्रयासों के द्वारा या सभी देशों के प्रयासों के द्वारा धीरे-धीरे गरीबी में कमी आई है या धीरे-धीरे गरीबों की संख्या में कमी आई है। जो अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं वहाँ पर भी गरीबी जो है वह लगातार कम हो रही है, लेकिन उतनी मात्रा में कम नहीं हो रही है, क्योंकि अफ्रीका में जो क्लाइमेटिक कंडीशन है वो बहुत ही हैरिस्ट है, बहुत ही अलग है, जिसके कारण वहाँ पर गरीबी की संख्या में धीरे-धीरे अंतर आ रहा है। सबसे ज़्यादा जो गरीब कम हुए हैं वो चाइना में हुए हैं, उसके बाद ईस्ट एशियन कंट्री में हुए हैं, उसके बाद लैटिन अमेरिका में हुए हैं, साउथ ईस्ट एशियन कंट्री में भी गिरावट आई है और सहारन अफ्रीकन कंट्री में गरीबी की मात्रा में बहुत कम गिरावट आई है, क्योंकि प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर न होने के कारण यहाँ पर गरीबों की संख्या में बहुत कम गिरावट आई है।
अब अगला जो टॉपिक हमारा पड़ता है वो है काजेज ऑफ poverty. तो हम एक एक टॉपिक को इस पे डिस्कशन करेंगे कि काजेज ऑफ poverty क्या है। ठीक है, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। अच्छा लगा तो लाइक करिए, अच्छा ना लगा तो डिसलाइक करिए। और घर पे इस लॉकडाउन में अगर आप हैं तो पढ़ते रहिए, क्योंकि पढ़ना एक बहुत ही अच्छी आदत है। जो पढ़ने की हैबिट, अच्छी आदत को अपनाता है जीवन में, वही सफल होता है। वरना जो बुरी आदतें हैं वो तो अपने आप पकड़ लेती हैं, उनको सीखना नहीं पड़ता, उनको अपनाना नहीं पड़ता, वो अपने आप हमारे जीवन में आ जाती हैं। लेकिन जो अच्छी आदतें हैं उसे हमें अपनाना पड़ता है। तो अच्छी आदतें मैं प्रयास यही करूँगा, मेरी सलाह यही है कि आप अच्छी आदतें अपनाएँ ताकि जीवन आपका सरल हो सके, जीवन आपका सुंदर हो सके और जीवन को आप अच्छे तरीक़ों से जिएं। इसी के साथ यह वीडियो यहीं पर समाप्त होता है।